हेलो फ्रेंड्स, मैं दिनेश अग्रवाल। आज हम Candibiotic Ear Drop के बारे में जानेंगे। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है हमारे लिए, जो कि हमारे कानों के इलाज के लिए बहुत काम आते हैं, जो कि हमारे कानों में होने वाले दर्द, सूजन और इन्फ्लामेशन को दूर करने में मदद करते हैं। ये हमारे कानों के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होते हैं, जो कि तीन प्रकार के कंपोजिशन से बनाई गई एक परफेक्ट मेडिसिन है, जिसमें बेक्लोमेथासन, नियोमाइसिन और क्लोट्रिमाजोल जैसे कंपोजिशन हमें देखने को मिलते हैं, जो कि हमारे कानों के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होते हैं। इस ड्रॉप को यूज करने से हमारे कानों से रिलेटेड सभी परेशानियां दूर होते हैं और हमारे कानों में सुनने की शक्ति भी तेज होती है। Candibiotic Ear Drop हमारे कानों को हर प्रकार के इन्फेक्शन से बचाता है और उसको बहुत ही हेल्दी रखता है। इसके बहुत से फायदे हमें देखने को मिलते हैं। आगे पूरा वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें।
स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं दिनेश अग्रवाल आज आपके सामने एक न्यू मेडिसिन के रिव्यूज़ लेके आया हूँ। आज हम Candibiotic Ear Drop के बारे में जानेंगे, जो कि हमारे कानों के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मेडिसिन है और ये ड्रॉप हमारे कानों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होते हैं। ये ड्रॉप तीन प्रकार के कंपोजिशन के मिश्रण से बना हुआ मेडिसिन है। आगे हम Candibiotic Ear Drop के बेनिफिट्स के बारे में जानेंगे, साथ ही साथ इसके Side effects के बारे में जानेंगे और इसके यूजेस के बारे में जानेंगे। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि हमारे नए नए मेडिसिन रिलेटेड वीडियोस आपके पास आते रहें और हम आपके लिए ऐसे ही मेडिसिन रिलेटेड जानकारी लाते रहें और आपको डेली एक नए मेडिसिन की जानकारी मिलते रहे। तो चलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज के वीडियोस। आज हम Candibiotic Ear Drop के बारे में जानेंगे। ये ड्रॉप हमारे किस काम में आते हैं, इस ड्रॉप के क्या-क्या फ़ायदे और नुकसान हमारे बॉडी में देखने को मिलते हैं और इस ड्रॉप को कैसे यूज में लेते हैं और कितने मात्रा में यूज में लेना चाहिए। आज हम कंप्लीट इस ड्रॉप के बारे में जानेंगे, तो आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। आगे आपको बताना चाहूँगा, आप इस वीडियो को स्किप करके मत देखिए, आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको इस मेडिसिन के बारे में कंप्लीट जानकारी मिल सके और आप इस वीडियो का पूरा पूरा फ़ायदा भी उठा सकेंगे। ये एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो कि तीन प्रकार के कंपोजिशन के मिश्रण से बना हुआ मेडिसिन है। ये मेडिसिन हमारे कानों की समस्या के लिए इलाज में किए जाने वाली मेडिसिन है। हमारे कानों में किसी भी प्रकार के इन्फेक्शंस हो या फिर बैक्टीरियल ग्रोथ हो तो इस मेडिसिन को यूज़ करके इस परेशानी को दूर कर सकते हैं। इस मेडिसिन की मदद से हमारे कानों के इन्फेक्शंस को कम किया जा सकता है और ये मेडिसिन हमारे कानों में बैक्टीरियल ग्रोथ को भी रिड्यूस करता है और उसको जड़ से ख़त्म करने लगता है, जिससे कि हमारे कानों में दर्द, सूजन और इन्फ्लामेशन को दूर किया जा सकता है और इजीली छुटकारा पाया जा सकता है। हमें अपने कानों को हमेशा साफ और सुथरा रखना चाहिए ताकि इस टाइप के इन्फेक्शंस और परेशानी हमें बार-बार देखने को ना मिले।
अगर हमारे कानों में रेडनेस हो, itching हो या फिर डिस्कम्फर्ट महसूस होते हैं तो आप इस मेडिसिन को यूज़ करके उससे बहुत ही जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। ये मेडिसिन हमारे लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है और यूज़फुल साबित होते हैं। ये ड्रॉप हमारे लिए बहुत ही सेफ़ होते हैं। इस मेडिसिन को हम आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो आप इस मेडिसिन को यूज़ करके बहुत ही जल्दी सारे परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं। ये मेडिसिन हमारे लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है और बहुत ही यूज़फुल साबित होते हैं। इसको यूज़ करने से हमें कोई भी परेशानी देखने को नहीं मिलते। इस मेडिसिन को यूज़ करने से पहले आप अपने हाथों को अच्छे तरह से वॉश कर लीजिए ताकि हमारे हाथों के इन्फेक्शंस हमारे कानों तक ना पहुँचे। ये ड्रॉप सिर्फ कानों के लिए ही बनाई गई मेडिसिन है। आप इस ड्रॉप को अपने आँखों में यूज़ नहीं करना चाहिए। ये ड्रॉप हमारे लिए बहुत ही सेफ़ होता है। कानों से रिलेटेड कोई भी परेशानी हो तो आप इस ड्रॉप को आसानी से यूज़ कर सकते हैं। इस ड्रॉप को यूज़ करने से हमारी सारी परेशानी दूर होते हैं। आगे हम Candibiotic Ear Drop के मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के बारे में जानेंगे। तो आप देख सकते हैं Candibiotic Ear Drop को ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, जो कि जानी मानी एक बहुत बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनी है। यहाँ और भी बहुत से एलोपैथिक मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग होते हैं, जिसके बहुत से medicine products all over India में हर मेडिकल शॉप और हर फार्मेसी में अवेलेबल देखने को मिलते हैं। यहाँ Candibiotic Ear Drop इस ग्लेनमार्क कंपनी के एक बेस्ट प्रोडक्ट के नाम से जानी जाती है, जो कि हमारे कानों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और उपयोगी साबित होते हैं। Candibiotic Ear Drop मार्केट में सबसे अधिक बिकने वाली मेडिसिन है, जो कि एक रीजनेबल प्राइस में हर मेडिकल शॉप, हर फार्मेसी में अवेलेबल होते हैं। आगे हम Candibiotic Ear Drop के कंपोजिशन के बारे में जानेंगे। तो आप देख सकते हैं ये ड्रॉप तीन प्रकार के कंपोजिशन से बनाई गई मेडिसिन है। इस ड्रॉप में बेक्लोमेथासोन डाइप्रोप्रिएट जो कि 0.025% के मात्रा में हमें अवेलेबल देखने को मिलता है, नियोमाइसिन सल्फेट जो कि 0.5% के मात्रा में हमें देखने को मिलता है। लास्ट में देखेंगे क्लोट्रिमाजोल जो कि 1% के मात्रा में यहाँ अवेलेबल देखने को मिलता है। ये तीनों कंपोजिशन हमारे लिए बहुत ही उपयोगी साबित होते हैं। इसमें बेक्लोमेथासोन जो कि हमारे कानों के पेन को रिलीफ करता है और स्वेलिंग को कम करता है और हमारे कानों में जमे मैले को भी बाहर निकालने में मदद करता है। आगे हम बात करेंगे नियोमाइसिन सल्फेट के बारे में। तो आपको बताना चाहूँगा ये कंपोजिशन हमारे कानों में हो रहे इन्फेक्शन को दूर करते हैं और हमारे स्किन को इन्फेक्टेड होने से बचाते हैं और अच्छी तरह से घाव को क्लियर करते हैं और बैक्टीरियल जैसे हार्मफुल डिजीज़ को दूर रखने में मदद करते हैं। आगे हम क्लोट्रिमाजोल के बारे में जानेंगे तो आपको बताना चाहूँगा ये कॉम्पोजिशन एक एंटी फंगल मेडिसिन है। ये कॉम्पोजिशन हमारे कानों में हो रहे फंगल टाइप इन्फेक्शंस को ठीक करने में मदद करते हैं और कानों में होने वाली खुजली को दूर करते हैं।
ये एक एंटी फंगल ग्रुप से बिलोंग करता है। ये तीनों कंपोजिशन के मिश्रण से Candibiotic Ear Drop को प्रिपेयर किया जाता है। ये तीनों कंपोजिशन हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होते हैं और यहाँ एक्टिव फॉर्म में अवेलेबल देखने को मिलते हैं। Candibiotic Ear Drop हमारे कानों के दर्द, सूजन और इन्फ्लेमेशन को दूर करते हैं और हमें बहुत ही जल्दी आराम पहुंचाते हैं। Candibiotic Ear Drop हमारे कानों के लिए बहुत ही सेफ मेडिसिन है और बहुत ही फ़ायदेमंद मेडिसिन है। इस ड्रॉप के इफेक्टिवनेस और इजी टू यूज़ हमें बहुत ही पसंद आते हैं। इस ड्रॉप को कैरी करना बहुत ही आसान होता है। ये इजी टू वेट होते हैं। आप इस ड्रॉप को कहीं भी इजीली ले जा सकते हैं। इसके अलावा इसके प्राइस भी बहुत ही रीजनेबल होते हैं। इसके प्राइस से कहीं ज़्यादा इसके फ़ायदे हमारी बॉडी में इस ड्रॉप के देखने को मिलते हैं। ये सारे कंपोजिशन हमारे कानों को प्रोटेक्ट करता है और हमारे कानों को धूल, मिट्टी, ड्राइनेस, itching, पेन, स्वेलिंग और इन्फ्लामेशन से बचाता है और इसका ख्याल रखता है। आगे हम Candibiotic Ear Drop के पैकेजिंग के बारे में जानेंगे। तो आप देख सकते हैं Candibiotic Ear Drop आपको पाँच एम एल के पैकेजिंग में देखने को मिल सकता है। आप देख सकते हैं दोस्तों, इस ड्रॉपर बोतल में एक छोटा सा लॉक लगा होता है जिसको कंपनी द्वारा सेफ्टी पर्पोज में लगाया जाता है, जिसको बिना खोले हम इस ड्रॉप को यूज नहीं कर पाते। ये लॉक एक सेफ्टी पर्पोज में लगाया जाता है ताकि इसके अंदर किसी भी प्रकार के धूल मिट्टी घुस ना सके, जिससे कि ये मेडिसिन बहुत ही सेफ होता है। आगे हम इस ड्रॉप को आसानी से किसी भी मेडिकल शॉप या फार्मेसी से परचेज कर अपने यूज में ला सकते हैं, जो कि एक स्टैंडर्ड पैकेजिंग में हमें देखने को मिलते हैं। आगे हम बात करेंगे Candibiotic Ear Drop के एमआरपी Price के बारे में। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, Candibiotic Ear Drop हमें एटी एट रुपीज़ फिफ्टी पैसा के एमआरपी Price में देखने को मिलते हैं, जो कि एक पॉपुलर मेडिसिन है। ये ड्रॉप आपके नियर किसी भी मेडिकल शॉप या फार्मेसी में आसानी से मिल जाते हैं। ये हर जगह अवेलेबल होते हैं। ये एक रीजनेबल प्राइस में अवेलेबल मिल जाते हैं। इस ईयर ड्रॉप को हर कोई अफोर्ड भी कर सकते हैं। आप इस ड्रॉप को परचेज कर इजीली अपने यूज में ला सकते हैं। ये ड्रॉप इजी टू वेट होता है, इजी टू यूज़ होता है। ये ड्रॉप आपके कानों को हेल्दी रखता है। ये ड्रॉप आपके कानों को हर तरह के इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करके रखता है। इस ड्रॉप की मदद से हमारे कानों की हर परेशानी से छुटकारा हम पा सकते हैं। इस ड्रॉप की मदद से हम बहुत से इन्फेक्शंस को क्लियर कर सकते हैं। इस ड्रॉप के एमआरपी Price से कहीं ज़्यादा इसके फ़ायदे हमें हमारे कानों में देखने को मिलते हैं। इस ड्रॉप को यूज़ करने से आपके कानों में एक रिलैक्सफुल महसूस होता है और हल्का कूलिंग सेंसेशन भी महसूस होता है। आपके कानों में ड्राइनेस हो, itching हो, पेन हो या स्वेलिंग हो, इन जैसे तकलीफ़ों को ठीक करने में मदद करता है और आपके कानों को सुनने की शक्ति को भी बढ़ाता है।
आगे हम Candibiotic Ear Drop के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानेंगे तो आपको बताना चाहूँगा, वैसे तो हमारे Candibiotic Ear Drop के बहुत ही कम साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। आगे हम जानेंगे हमें किसी भी मेडिसिन को उसके सही और रिकमेंडेड डोज के हिसाब से ही यूज में लेना चाहिए, ताकि उस मेडिसिन के अच्छे और बेटर रिजल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। वहीं अगर आप इस मेडिसिन को गलत तरीके से यूज़ में लेते हैं या फिर इस मेडिसिन के कुछ ओवरडोज आप लेते हैं तो आपको इस मेडिसिन के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। आगे आपको बताना चाहूँगा इस मेडिसिन के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, जैसे कि आपको बताना चाहूँगा रेडनेस हो सकते हैं, बर्निंग सेंसेशन महसूस हो सकते हैं, itching हो सकते हैं और डिस्कम्फर्ट जैसे आपको फील हो सकते हैं। इस टाइप के सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर ऐसे सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं तो आप इस ड्रॉप को यूज़ करना बंद कर सकते हैं और ऐसा कुछ हो तो आप अपने नियर डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। आगे आपको बताना चाहूँगा, हमें किसी भी मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट से बचने के लिए हमें उस मेडिसिन के सही और रिकमेंडेड डोज अच्छे से पता होना चाहिए, ताकि हमारे बॉडी में उस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स देखने को ना मिले। आगे हम Candibiotic Ear Drop के यूजेस के बारे में जानेंगे तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा हमें किस टाइम पर इस ड्रॉप को यूज में लेना चाहिए और कितने मात्रा में हमें इस ड्रॉप को यूज में लेना चाहिए। आगे आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, Candibiotic Ear Drop एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। अगर हमें कानों में दर्द हो, सूजन हो, इन्फ्लामेशन हो या ड्राइनेस हो, ऐसे में आपको Candibiotic Ear Drop दो दो बूंद के मात्रा में दिन में दो बार यूज में लेना चाहिए, ताकि आपको इन सभी परेशानियों से छुटकारा मिल सके और बहुत ही जल्दी आप ठीक हो सकेंगे और आपके परेशानी जल्दी ही दूर होते हैं। अगर आपके कानों में इस तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं और आप डिस्कम्फर्ट फील करते हैं तो डॉक्टर्स आपको ऐसे ही Candibiotic Ear Drop प्रेस्क्राइब करते हैं, जो कि तीन प्रकार के कॉम्पोजिशन से बना होता है और आपके कानों को ठीक करने में मदद करते हैं। आप इस ड्रॉप को दिन में दो बार डाल सकते हैं, वो भी दो दो बूंद के मात्रा में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये ड्रॉप बहुत ही सेफ होता है और इजी टू यूज होता है। आगे आप Candibiotic Ear Drop के साथ अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं और आपके कानों की कंडीशन को देखकर डॉक्टर्स आपके मेडिसिन के डोज को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। हमें किसी भी मेडिसिन को डॉक्टर्स के सुपरविजन में ही लेना चाहिए। ये था दोस्तों Candibiotic Ear Drop का एक छोटा सा रिव्यूज़। आशा करता हूँ आप सभी को हमारे वीडियोस पसंद आए होंगे। ज़रूर आपको यहाँ कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको हमारे वीडियो सच में पसंद आए तो हमारी मेहनत के लिए हमारे वीडियोस को एक छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिए, ताकि हमें भी खुशी मिलेगी और हम आपके लिए ऐसे ही नए नए मेडिसिन की जानकारी लाते रहेंगे और आप तक ऐसे ही पहुंचाते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियोज़ में। Thank you.